इस video में आपको बताऊँगा जो आम का मोर है, इस कितने ऊपर तोड़ा जाता है, आपको पूरा इन्फॉर्मेशन ए टू जेड बताऊँगा और अच्छे ब्रांच और न्यू बद कैसे आएँगे इस video में जानिए।
हाय दोस्त, मैं रवि। आज मैं आपको देखिए, ये आम का मोर क्यों तोड़ा जाता है, आम का मोर तोड़ने से और फ़ायदा क्या होता है, आइए जाने इस video में। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो लाइक करें, रेड वाला बटन सब्सक्राइब करें। मैं आपका दोस्त रवि। अभी मैं आपको दिखाऊंगा जूम करके जो mango plant है इसका मोर क्यों तोड़ तोड़ा जाता है और तोड़ने से फ़ायदा क्या होता है, इसके बारे में आज मैं बताऊंगा। आप मेरे video में अंत तक बने रहें और जो आपको न समझ में आए तो आप मेरे से कमेंट अवश्य कर सकते हैं। अगर आपके जो आ, जो ये देखिए मोर है ना, अगर आपके मोर में दाने नहीं बन रहे हैं या आपका जो आम होता है, मैंगो होता है ना, वो ख़राब होता है या सड़ जाता है या आपका मैंगो में कीड़े पड़ जाते हैं, उनका समस्या है तो मेरे से एक बार कमेंट अवश्य कर लीजिए, ठीक है। आइए चलते हैं इस video में जो हमने आम का मोर क्यों तोड़ा जाता है, आइए इस पर हम चर्चा करेंगे, ठीक है।
अब बात आता है ना, मोर तोड़ने से पौधे में क्या दिक्कत आती है, क्या फ़ायदा होता है। अब मोर तोड़ नहीं तोड़ेंगे तो क्या होगा, आपको बता रहा हूँ पहले। जब ये देखिए इस प्रकार से सिंगल पौधा रहता है, यानी सिंगल ब्रांच रहता है, ठीक है, उसमें और ये देखिए हमने यहाँ पे ग्राफ्टिंग किया है। अभी मैं आपको जूम करके भी दिखाऊंगा। देखिए यहाँ पे ये देखिए ज्वाइंट अच्छा हो गया है और इसमें दिखा रहे हैं, देखिए इसमें कई स्टेप हो गया है। उसके बाद देखिए इसमें मोर आ गया है। मोर को अगर तोड़ देंगे, पहला मोहर नहीं लेना चाहिए क्योंकि पौधे कमज़ोर हो जाते हैं, पौधे सूखने का चांसेस नब्बे पंचानवे परसेंट हो जाता है। अगर मोर तोड़ने के बाद पौधा में देखेंगे न्यू बड न्यू कलियां आना प्रारंभ हो जाएंगी, जिससे इस पौधे में मनी ब्रांच आएंगे, जिससे पौधे मजबूत और अच्छा हो जाएगा और पौधा सूखने का चांसेस नहीं आते हैं। आप चाहें तो मोहर खिल जाए तभी तोड़ सकते हैं या अधखिला रहे तभी तोड़ सकते हैं, आपके ऊपर है। अब तोड़ने के कुछ दिनों के बाद इसमें देखिए ऊपर देखिए इसमें जैसे एक आता है, उसमें तोड़ने के बाद उसका यानी लाशा आ गया है, उसके ऊपर देखिए बद निकल रहा है। लेकिन यह उसके बाद ये देखिए न्यू न्यू बद निकल दिखना प्रारंभ हो गए हैं। इसमें देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, यानी छः ब्रांच यानी छः दिशा में जाएगा तो पौधे अच्छे और स्वस्थ हो जाते हैं। आपको मेरा ये video कैसा लगा, आप मेरे video को शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करना ना भूलें।